नेक्स्ट 100 डेज ऐसा है कि अगर सही से मेहनत करते हो तो तुम अगर ये भी यहाँ पे हो तो यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हो। अगर सही से मेहनत नहीं करते हो, टेंशन लेते हो, तो तुम अगर यहाँ पे हो ना तो ऑटोमेटिक डाउन होते जाओगे और ये सबसे बड़ी गलती हो सकती है। Neet Crack करना है या फिर 500, 600, 650 प्लस स्कोर करना है, वो भी 100 डेज के अंदर। और अभी तुम्हारा सिलेबस 20%, 30, 50, 60% कंप्लीट है या फिर mock test वगैरह में उतने अच्छे स्कोर नहीं ला पा रहे हो, मार्क्स भी इंक्रीज करना है, तो ये सब कुछ पॉसिबल हो सकता है अगर तुम सही से मेहनत करते हो। और जो भी मैंने इस वीडियो में बताया उसको अप्लाई करो, कर सकते हो, बस तुमको अच्छे से मेहनत करना है। अभी तुमको किसी भी हाल में 12 से 13 घंटे सेल्फ स्टडी में देना ही देना है डेली बेसिस पे। तो टोटल मिला के 100 डेज में तुम 1200 से 1300 घंटे देने वाले हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। बस सही से यूज़ तो करो। उसी के साथ तुमको अभी एक ट्रैक चार्ट बना लेना है कुछ इस तरह का हर एक चैप्टर के लिए, जो भी पॉइंट कंप्लीट करते जा रहे हो उसको टिक लगाते जाना है। उसके बाद अगर मैं एनालिसिस की बात करूँ तो अभी तुमको पूरा सिलेबस एनालाइज करना है और जितने भी श्योर वाले चैप्टर्स हैं उन सबको साइड कर लो कि उन सब चैप्टर से क्वेश्चन आता है तो तुम सॉल्व कर पाते हो, कभी कभी गलती करते हो तो उन सबको बस रेगुलर रिवीजन करना है। जितने भी इनकम्प्लीट चैप्टर्स है या फिर आधा अधूरा पढ़ रखे हो या फिर कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं है तो उन सब चैप्टर्स का भी पूरा लिस्ट बना लो। उसी के साथ वीक एरियाज या फिर वीक सब्जेक्ट है अगर, तो उसको भी देखना जरूरी है, उस पर अभी फोकस करना जरूरी है। कैसे करना है आगे बताता हूँ। उसी के साथ जितने भी चैप्टर्स हैं वेटेज वाइज चैप्टर्स का लिस्ट बना लो, पूरा वेटेज वाइज ही पढ़ना है। तो अभी वीक एरियाज जितने भी है उन सब पे अच्छे से फोकस करना है। बेसिक्स क्लियर नहीं है तो बेसिक्स को थोड़ा बहुत रिवाइज कर लो अच्छे से, और ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अभी तुमको वीक पॉइंट्स पे ही देना है क्योंकि बाद में टाइम नहीं मिल पाएगा भाई। उसी के साथ जितने भी हाई वेटेज टाइप के चैप्टर्स है उसी के अकॉर्डिंग पढ़ना है और अभी टारगेट रखना है 70 चैप्टर्स। अगर तुम्हारा टारगेट है 650 प्लस मार्क्स लाना या फिर कम मार्क्स लाना है तो उसके लिए कम चैप्टर्स करो। कौन से चैप्टर्स करना है मैंने पूरा वीडियो बना रखा है हर एक सब्जेक्ट के लिए, चैप्टर्स के लिए। नेक्स्ट बायोलॉजी में तुमको 350 प्लस मार्क्स तो किसी भी हाल में लेके आना है, पूरा सिलेबस अच्छे से कंप्लीट करना जरूरी है, पॉसिबल भी है। बायोलॉजी में तुमको 5 के प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है इंक्लूडिंग PYQs। Chemistry में तुमको 160 प्लस टारगेट करना है और Physics में 140 प्लस। Chemistry में तुमको 3 के और Physics में भी तुमको 3 के क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना ही करना है, क्वालिटी क्वेश्चंस होना चाहिए। उसी के साथ डेली बेसिस पे स्पेशल टाइम दो क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए, उस टाइम पे तुमको क्वेश्चन प्रैक्टिस ही करना है, देखना है क्वेश्चन क्यों नहीं सॉल्व कर पाए, सॉल्यूशन देखो, समझो, आगे बढ़ जाओ। उसी के साथ जो है तुमको हर एक क्वेश्चन को टाइम लिमिट के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस करना है ताकि अपना स्पीड पे भी काम कर पाओ, स्पीड इंक्रीज हो पाए। अब तुमको PYQs रेगुलर बेसिस पे तो करना ही है। PYQs अगर सॉल्व नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है समझो, सॉल्यूशन देखो, उससे रिलेटेड टॉपिक को दोबारा से रिवाइज करो, मिस्टेक्स पे काम करो। नेक्स्ट अगर मैं mock test की बात करूं, फुल लेंथ mock test तुमको वीकली बेसिस पे देना ही देना है। बट अगर क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पा रहे हो कोई दिक्कत नहीं भाई, तुमको mock test को एनालाइज करना है अच्छे से, अपने मिस्टेक्स को देखना है कहाँ गलती की है, उन सब मिस्टेक्स को लिखो, क्वेश्चन क्यों नहीं सॉल्व कर पाए, जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाए उन सब क्वेश्चन से रिलेटेड चैप्टर को अच्छे से रिवाइज करो और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करो, तो mock test ज़रूर अटेम्प्ट करना है। उसी के साथ अभी टाइम मैनेजमेंट तो अच्छे से करना ज़रूरी है। टाइम कम है तो टाइम अगर सही से मैनेज नहीं करोगे, हर एक चैप्टर के लिए अच्छे से स्टडी करना ज़रूरी है, कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट करना है तो एडवांस टाइम मैनेजमेंट होना ज़रूरी है, जिसके लिए मैं डिटेल वीडियो लेके आ जाऊँगा। और हर एक सब्जेक्ट के लिए ना टाइम एलोकेट कर लो कि इस सब्जेक्ट को पूरे दिन में इतना टाइम दूंगा, इस टाइम पे सब्जेक्ट को पढ़ूंगा, तो एक परफेक्ट शेड्यूल भी बना लो। स्टडी की बात करूं, अच्छे से भी करना ज़रूरी है, जिसके लिए अगर मैं बायो में बात करूं, बायो Physics Chemistry में तुम तो अभी One Shot Videos के थ्रू ही करोगे, मैक्सिमम लेक्चर जो देखोगे, नोट्स वगैरह वो सब तो तुमको बनाना ही है, अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करना ही है, क्वेश्चन प्रैक्टिस पीवाईक्यूज वगैरह तो करोगे, बट उसी के साथ डायग्राम्स अच्छे से समझना जरूरी है बायोलॉजी में। वहाँ से अगर अच्छे से समझते हो तो क्लियर हो जाएगा अच्छा खासा टॉपिक। उसी के साथ जितना भी की कॉन्सेप्ट्स हैं, कोई पॉइंट अगर इंपॉर्टेंट लग रहा है कोई एक चैप्टर में तो उसको अच्छे से क्लियर करना ज़रूरी है। उसी के साथ एनसीईआरटी रीडिंग तो तुमको किसी भी हाल में करना है, अच्छे से करना है, लाइन बाय लाइन पढ़ना है, 2 से 3 बार तो एनसीईआरटी रीडिंग मारना ही है। और साथ ही साथ तुमको नोट्स बनाना है, दो तरह के लॉन्ग एंड शॉर्ट नोट्स, और माइंड मैप्स बना लो हर एक चैप्टर के लिए। माइंड मैप्स के थ्रू रिवीजन करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा। उसी के साथ Chemistry में बात करूँ तो इनऑर्गेनिक में तुमको पूरा का पूरा चैप्टर ही टारगेट करना है, अच्छे से पढ़ना है। इनऑर्गेनिक में ज़्यादा चैप्टर्स नहीं है, अच्छा खासा मार्क्स ला सकते हो इसमें से। बस एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ो, लेक्चर को अच्छे से क्लियर करो, One Shot Videos के थ्रू तो पढ़ोगे ही, नोट्स बनाओ, उसको रेगुलर रिवाइज करते रहो, जितना रिवाइज उतना ही तुमको याद रहेगा अच्छे से और अच्छा खासा मार्क्स ला सकते हो। फिजिकल Chemistry में तुमको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर करना जरूरी है, प्रैक्टिस वगैरह अच्छे से करना है, ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, फॉर्मूलाज है उसको डेली रिवाइज करो, जितना प्रैक्टिस करोगे अपने मिस्टेक्स पे काम करोगे उतना ही तुम्हारा फिजिकल Chemistry इंप्रूव होता जाएगा। और ऑर्गेनिक Chemistry में तुमको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही स्पीड भी इंप्रूव होगा और उतना ही तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। रिवीजन बार बार करते रहो और एनसीईआरटी रीडिंग तो करना ही है, साथ ही साथ माइंड मैप्स वगैरह तो बनाना ही है और वन शॉट के थ्रू तो तुम लेक्चर को क्लियर करोगे ही। उसके बाद Physics में तुमको ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। कोई क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहा है सॉल्व करने में तो उस क्वेश्चन को देखो और सिमिलर टाइप के क्वेश्चन को बार बार प्रैक्टिस करो ताकि नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ। कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पे फोकस करना है, फॉर्मूला चार्ट बना लो, रेगुलर रिवाइज करना है, माइंड मैप्स वगैरह लेक्चर वगैरह तुम नॉन शॉर्ट के थ्रू देखोगे ही, माइंड मैप्स बना लो, नोट्स वगैरह तो तुमको बनाना ही है। अभी तुमको कंसिस्टेंटली रिवीजन करना ज़रूरी है, जिसके लिए तुम न्यूमेनिक्स, फ्लैश कार्ड और विजुअल चार्ट बना लो, जो कि तुमको रेगुलर रिवीजन में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। और कॉन्साइज्ड नोट्स बना लो हर एक चैप्टर के लिए, हर एक पॉइंट समझ में आना चाहिए जो भी तुमने नोट्स में लिखा, ताकि तुम रिवीजन करते हुए काफ़ी अच्छे से समझ पाओ, फास्टेस्ट वे से रिवाइज कर पाओ। शॉर्ट नोट्स भी बनाना है, अच्छे से बनाना है, माइंड मैप्स बना लो, पूरा फ्लो चार्ट बना लो, अच्छे से हर एक पॉइंट को तुमको रिवीजन में हेल्प आना चाहिए, उस तरह से बनाना है, कहीं से भी हेल्प ले सकते हो। और वीकली बेसिस पर तुमको फुल रिवीजन भी करना है, डेली 10 से 15 मिनट देके सोने से पहले रिवाइज करो और वीकली बेसिस पे पूरे 6 दिन में, 7 दिन में, 15 दिन में जो भी पढ़े उसको रिवाइज करो। और साथ ही साथ अभी तुमको फिजिकल और मेंटल हेल्थ पे भी ध्यान देना है, क्योंकि अभी ऐसा टाइम है जिस टाइम पे तुम्हारा प्रेशर काफ़ी ज़्यादा आएगा और खाने का मन नहीं करेगा, तो तुम्हारा फिजिकल और मेंटल हेल्थ में काफ़ी असर पड़ने वाला है। इसलिए इसके लिए तुमको रेगुलर मेडिटेशन भी करना है, अच्छा डाइट लेना है, रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइजेज भी करना है, डेली 15 से 20 मिनट देके स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज कर लो और पॉजिटिव माइंडसेट रखना है। अगर तुम अभी पॉजिटिव माइंडसेट नहीं रखोगे, एग्जाम का डर बिठा रखोगे, तो स्टडी करने का मन नहीं करेगा, जो पढ़ चुके हो वो सब कुछ भूलते जाओगे। नेक्स्ट 100 डेज ऐसा है कि अगर सही से मेहनत करते हो तो तुम अगर ये भी यहाँ पे हो तो यहाँ से यहाँ पहुँच सकते हो। अगर सही से मेहनत नहीं करते हो, टेंशन लेते हो, तो तुम अगर यहाँ पे हो ना तो ऑटोमेटिक डाउन होते जाओगे और ये सबसे बड़ी गलती हो सकती है। तो लास्ट 3 टू 4 मंथ्स के लिए वीडियोस मैंने बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेकआउट कर सकते हो। तो बस मुझे आपको यही बतानी थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.